हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Zeba Khan और वेलकम है आपका मेरे चैनल Working Woman's Kitchen में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं कटहल के पकौड़ों की रेसिपी। तो हमारे यहाँ पे इसे तो मरगल बोलते हैं, आपके यहाँ इसे क्या बोलते हैं आप कमेंट में मुझे लिख के ज़रूर बताएं कि आप लोग इसको क्या बोलते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बिल्कुल नॉनवेज को टक्कर देने वाली ये रेसिपी है। तो जो लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं उनके लिए ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। तो यहाँ पे मैंने हाफ के जी कटहल लिया है और उसको देखिए इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में कट कर लेना है। तो ये मैंने इनको कट कर लिया है। कट करने के बाद अब मैं इसको बॉईल करूँगी। तो बॉईल करने के लिए मैं जितने कटहल के पीसेस का लेवल है उसी लेवल तक ही मैंने इसमें पानी डाल दिया है और इसको अब ऊपर से मैं इसमें डाल दूंगी नमक, ताकि ये जब कटहल को बॉईल करें तो ये नमक अंदर तक एब्जॉर्ब कर ले। और थोड़ा सा इसमें मैं डाल दूंगी ऑयल। ऑयल मतलब मैंने वन टीस्पून के करीब डाला है। इसको डालने से ये एक दूसरे में स्टिक नहीं होगा, चिपकेगा नहीं, क्योंकि इसमें स्टिकी सा जो लिक्विड निकलता है वो एक दूसरे को चिप आ, मतलब ऐसे चिपक सी पैदा कर देता है। तो स्टिकीनेस दूर करने के लिए मैंने यहाँ पर इसमें ऑयल का यूज़ किया है। बस अब इनको हमें बॉईल कर लेना है। जब इसमें अच्छे से बॉईल आ जाएगा तब मैं इसको आगे चेक करूँगी ये थोड़ा सा सॉफ्ट हुआ है या नहीं। तो मैंने इसका लिड बंद कर दिया था और इसको मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया है। बॉईल अच्छे से आ चुका है। अब इसमें मैं देख रही हूँ कि ये काफ़ी अच्छे से tender हो चुका है। मैं चेक भी कर लेती हूँ तो ये देखिए tender हो गया है। अब हम लोग गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको स्ट्रेन कर लेंगे। जितना भी इसका पानी है, एक्स्ट्रा वाटर है, इसे पीसेस से सेपरेट कर लेना है। अब मैं इन पीसेस को मैरिनेट करूंगी। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा बोल लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच चावल का आटा, वन फोर टीस्पून हल्दी powder, half teaspoon red chilli powder, नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और ये मैंने डाल दिया है चिकन मसाला, रेडीमेड चिकन मसाला आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। साथ में ऊपर से इसमें डाल दें आधा नींबू का रस और एक चम्मच इसमें बेसन मिला देना है आपको, एक बड़ा चम्मच। बस इन सारी चीज़ों को मिला लेना है और मिलाने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के आपको एक थिक सा batter बनाना है, बहुत ही फ्लोई नहीं बनाना है, इतना हो ताकि जब ये कटहल के पीसेस इसमें डाले जाएं तो ये अच्छे से कवर हो जाएं, सारा मसाला उसमें कोट हो जाए। तो ये देखिए काफ़ी थिक मैंने batter तैयार किया है। अब इसमें मैंने पीसेस डाल दिए हैं कटहल के और इसको अच्छे से कोट कर लेंगे इसी मिक्सचर के साथ। तो ये सभी पीसेस अच्छे से देखिए कोट हो चुके हैं। अब मैं एक कढ़ाई ले लूँगी दूसरे साइड पे और उसमें ऑयल डाल के उसको अच्छे से गर्म कर लेना है पहले।
तो यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई में ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल गरम हो चुका था तो मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दिया है और अब इन पीसेस को ऑयल में हमें डीप फ्राई करना है। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें डीप फ्राई करना है ताकि अंदर तक के ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और इसका ऊपर जो हम लोगों ने मसाले की कोटिंग करी है वो बहुत ही crispy तैयार हो। तो अब एक साइड से थोड़ा सा पक गया था तो मैंने उसको दूसरे साइड भी टर्न कर दिया है और इसी तरह से हम लोग पलटते हुए इसको दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक के फ्राई कर लेंगे और उसके बाद फिर हम लोग इसको सर्व करेंगे। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा सा कलर आ गया है और ऊपर की लेयर बहुत crispy crispy सी दिखने लगी है। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ ऑयल से और बाकी जो और पीसेस बचे हुए हैं उसको भी हम लोग फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको ऑयल से सेपरेट किया, इसी तरह से बाकी पीसेस को भी निकाल के अब मैं इसको सर्व करूँगी। तो इस तरह से ये गर्मा गर्म मरगल तैयार हो गए हैं। और आपको मेरी ये रेसिपी अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें एंड बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आपको मेरे आने वाले नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस सबसे पहले मिलती रहें और आप वीडियोस देख सकें। तो आप भी अपने घर में इस वेज रेसिपी को नॉन वेज स्टाइल में ज़रूर ट्राई करें और आप अगर अपने घर में बनाएं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। Thank you for watching.